नमस्कार और आप देखें पलपल पुरू नेता प्रतिपक्ष एवं विधायक अबैशिंग चोटाला का बैयान केतल में 25 स्थम्बर को मनाया जाएगा चोधरी देविलाल जैनती समारो पतरकारों से बाचित में दी अबैशिंग चोटाला ने जानकारी कहा बड़ी शंख्या में पहुंचेंगे कार्यकरता वही मुखे मंत्री की जन आशिरवात यात्रा पर साधा निशाना कहा वईफालता सुभाने के लिए बस पर चड़े मुखे मंत्री पिचेतर पार की बात करने वालों को पंद्राप पर लाने का काम करेगा सम्मान दिवशकारेकरम कहा इने लों के बिना नहीं बनेगी परतेश शरकार जेज़िपी के कटपंदन के सवाल पर बोले अबैशिंग दोखा देने वाले लोगों को कौन करेगा विश्वास इने लोगों छोड़ कर गए विधायकों पर अबैशिंग चोटाला का बड़ा बैयान रामचंदर कंबोज मखनलाल सिंगला बलवान दौलतपुरिया की हैसियत नहीं थी की विधायक बनने की इन जैसे लोगों को हमने बनाया विधायक कहा ऐसे लोग कभी विधायक नहीं बन सकते वहीं उन्हेंने साब किया कि इने लोग छोड़ कर जाने वालों को वापस नहीं मिलेगी जगें बनकल सिर्शा से मर्शिक जानी की विशिश दिपोर्ट नेता पर्तिपक्ष एवं एलनावाद से विधायक बैसिंग चोटाला ने मुक्यमंत्री की जन आसिरवाद यात्रापन निसाना साथा उन्हेंने कहा कि विफलता चुपाने के लिए मुक्यमंत्री बस पर सवार हो गए है जेजेपी पर किसी भी परकार के गटपंदन और समझोते के सवाल पर उन्हेंने कहा कि दोका देने वालों के लिए किसी परकार का कोई समझोता या गटपंदन नहीं किया जा सकता वहीं उन्होंने बताया के 25 सितंबर को पूरू उपमुक परधानमंत्री चोधरी दिविलाल की जहनती पर कैथल में समान समारह का एजन किया जाएगा एक तरफ से इनेलो की है चुनोती वाली रेली और यही होगी एक चुनावी रेली इनेलो छोड़कर गए हुए विधायकों को लेकर के अबेशिंग चोटाला ने कहा और बड़ा वयान दिया उन्हों का की खास तोर पर सिर्साथ के विधायक मकहनलाल सिंगला रानिया के विधायक रामचंदर कमबोज और फतेवाद के बलवान सिंग दोलतपुरिया का नाम लेकर के उन्होंने सपष्ट कहा कि ऐसे लोगों की हैसियत विधायक बननी की नहीं थी जो लोग इनेलो छोड़कर गए हैं उनकी वापसी के दरवाजे पूरी तरह बंद हो चुके हैं अभी सिंग ने कहा कि जो लोग इनेलो छोड़कर के भाजपा में शामिल हो रहे हैं वहाँ उनका अपमान हो रहा है अब देखरे हैं पलपगी विशेश रिपोर्ट जोदरी देविलाल जी के जनम दिन को समार्दिवस के रूप में 25 सिप्टमर को मनाते हैं इस बार चोई साब के जनम दिन को हम कैथल की अनाजमनी में मनाने का का ताम करेंगे और वहीं लाखों की संख्या में लोग आएंगे और उनके परती अपने सर्दाशों मन अग पित करेंगे आपको भी निमंतर्ण है और मैं परदेश भर के पार्टी के कारिये करता हूं कि सब आम उनसे मिल करके उनकी जुम्यवारी लगाऊंगा और उसके साथ-साथ क्योंकि एलेक्शन इयर है और इस एलेक्शन इयर में उस दिन इस बात पर भी मोर लगेगी कि आने वाली सरकार जो है वो इंडियन नेशनल लोगदल पार्टी की बनेगी मुझे पूरा विश्वास और वरोसा है परदेश की जनता पे कि वो बड़ी संख्या में आकर के है बीजेपी की सरकार को उखाडने का संकलप लेगी वही कांग्रेस को सत्ता से बार रखेगी और इंडियन नेशनल लोगदल पार्टी को सत्ता में लाने का संकलप लेकर की जाएगी और थोड़े दिन बात जो विदान सभा का चुनाव होगा उसमें जो पिचेतर पार की बात करने वाले उनको पंदरा पे लेकर के रोकने का काम करें आज जो प्रदेश के आलाथ है जिस तरह से कानुन वेवस्ता काज दिवाला पिटाव है आज दिन कोई ऐसा नही जाता जिस दिन इस प्रदेश में तीन से चार रेव की घटनाई ना होती कोई दिन ऐसा नहीं जाता प्रदेश में जिस दिन तीन चार लोगों को बेकुसूर लोगों को मोत के घाटना उतार दिया गया हूं अनेक चोरी की बारदात होती है हमारा नोजवान जो है युवा जो है पंजाब में एक वकत ऐसी चर्चा थी कि पूरा पंजाब नसे की चपेट में आ गया पंजाब का युवा बरबाद हो गया लेकिन अर्याना प्रदेश में पंजाब से भी ज्यादा बूरे हालात है यहां पे तो कोई शेर और गाम ऐसा बचा ही नहीं कोई घर और गड़ी नहीं बची होगी मेरी जाल जिसमें इस किसम के कारोबार में लोग शामिलना हो हमारी युवा पीडी कैसे बचे उसके लिए हम इस किसम के कानून बनाएंगे किस कारोबार में शामिल लोग जोंगे उनको तो कड़ी सजा मिलेगी जो लोग जिनों इस परदेश का इस नसे की गर्त में डबोने का काम किया ऐसे लोगों को भी नहीं बखसेंगे ऐसे लोगों के खिलाब भी कारवाई करेंगे आज मुख्यमंत्री जो है लगातार लोगों को गुम्रा करने है पांच बरस में तो कोई काम किया नहीं अब कैसे मद्दाता को बरगणाया जाए इसके लिए बस पे चड़ गया और बस पे चड़ करके उपर से जोर-जोर सहवाजें मार-मार के करता है कि मुझे फिर पांच बरस के लिए मोका देने हूं मैं आपके इलाके के लिए फला काम करूँगा फला काम करूँगा हमने सेस्टन में मुख्यमंतिरी से का था कि पांच बरस का लेखा जोखा अब आप अपनी आखरी स्पीच में देख करके जाना लेकिन हरानी की बात है मुख्यमंतिरी ने जब रिपलाई दिया उसमें एक शबद भी अपने पांच बरस के कारियकाल के बारे में मुख्यमंतिरी उसको बता नहीं पाया हमने तावे नहीं किये हमने धराफल पे करके दिखाया है हमारे उपर कई दफा आप जैसे साथ्य ने भी एका कि इंडियन नेशनल लोगदल पाटी जो है वो नो कांकड़ा पार नहीं करे जी हम उन आलात में बतिश सीट जीत करके आये थे आज फेर आप लोग इसी तरह की तर्चा करते हैं लेकिन देखना प्रदेश की सरकार हमारे मिना नी बढ़ गए किसके साथ गठ बंदर की कहरेगा कोई हमारे पास चलके अगा तब कोई बात करेंगे किसी ने आप से बात करी है क्या आप के पास कोई आये तो मुझे बताना जरूर्ष अब यह मान के चलो कि हमारे मिना सरकार नी बन सकती ना है यहर आज भी कहता है तो फिर आपको भी एक कहना चे भी सरकार तो लोग दली बनाएगा यह जोग के सब्सक्राइब करने बन कर देऊगा यह जोग अमारे से अलग होना है कि बात तीन लोगों से घठ बंदन कर चुकिए तीनों के साथ दोखा कर चुकिए दोखा देने वाले लोगों पे कोण भी इस्वास करेगा रामचंद कंभोज के अपने दम पे विदायक बना थे मक्हन सिंगला क्या इतनी बड़ी आशित रखता था कि वो सर्शाला विदायक बन सकी दोलत्पुरिया की इतनी ताकत थी जितने भी लोग छोड़ करके गए हैं ये दस तिन बाद टक्रे मारते मिलेंगे आपको जितनी अमने इनको मान समान और रिजद दिया इस तरह घर से बुला करके टिकट देख करके मेले बनाये विदान सभा तक पंचाया अमिच्या की रैली में ये सब लोग गए थे जो हमें छोड़ करके गए और सब को दक्य मार करके मन से नीचे उतारा गया था ये वीडियो वाइरल हुई है किस तरह से आज अपमानित हो रहे हैं तो मान के चलो कि ये स्वार्थी लोग हैं इनको कोई अपमानित करें इनको कोई गाड़ियां दें कोई इनको जूते पहनाए कोई इनके जूते मरें स्वार्थी जोता है उसको इनकी चीजों का फ़रक नी पड़ता है आज चुनाव आएगा तब देखना लोग इनका कैसा वेलकम करते हैं को